हलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आपका स्वागत है मेरे यूटीब चैनल पर आई होप आप सब बहुत अच्छे होगे और आज की विडियम में आपके लिए यूनिक और हेल्थी रेसीपी यह रेसीपी आप सब को बहुत पसंद आने वाली है और मैं कहना चाहूंगी कि आप इस रेसीपी को एक बाच ज्रोका करना और इसका जो फ्लेवर रेक्वल वाय पिजघ यासा है तो आप ज्रोका इस रेसीपी को एक बार अगर Distance छहां अगर आपको विडियो थोड़ से अच्छा लगता है तो इस विडियो को लाइक करना शर्का करना और कमेंट चेनल होग प्रिवी ना भूला प्रेल आइकन करें जो बटन इसे प्रेस कर दें आपको आने वाली हर वीडियो की नोटिफिक्रेशन में सकते उपर आई बटन आ रहा होगा वह जाकर आप चेक कर सकते हैं मेरी और वीडियो तो चलिए शुरू करते हैं यह वीडियो और चान दें इस में अझछाम को कर लेती हुद गालू को अच्छे से मेंकम कर लेना है मैं यहां पर आलू खाक से ही मैस कर रही हूँ हाथों से करने से यह फाइदा रगदा है कि वह अच्छे से मैस हो जाते हैं और इसमें गुछली ना बच्ची इस तरीके से हमें मैस करना है अब आप देख सकते हैं आलू को हमने मैस कर लिया है अब यहां पर हम एड करेंगे पर्दुकस किया हुआ खीरा बारी कटी ही प्याज और बारी कटी ही सिंगाल मिश्च हमने खीरे का जो पानी है उसे निकाल दिया है पानी इसलिए निकाल दे क्यूंकि अगर पानी रह जाएगा तो फ्रीज जो आलू का पेष्ट है वह पतला हो जाएगा तो इसलिए हमने खीरे का जो पानी हो उसे निकाल दिया है देखिए अब यहां में एड़ करूंगे इसमें यह दरदरी काली मिर्ष मेंने को दरदरा पीसा है और यह बुना जीरा पावडर यह आदा चमश नमद आप इपने स्वादमसा दख सकते हैं नमद यह आदा चमश लाल मिष्ट पावडर अब हमें सब को अच्छे से म अब देखिए अब देखिए हमारा मसाला त्यार हो चुका है मैंसे ढखकार एक तरफ लगतूंगी और अम मैं यहां पर लोंगी तेड़ कटोरी आटा अब यहां एड़ करूंगे इसमें आदा चमश नमद और यहां मैं दूद का इस्तवाल कर रहे हैं मैंने गुनगुना तो दूर में इसलिए इसमाल करें कूंकि दूर से इसमें जो है थोड़ा साल का मिठा पन आ जाएगा तो देखिए और आटे को हमें ऐसी बूथ लेना है जैसे नॉर्मल आटे को बूथते हैं हमने इसे पानी की साहथा से आटे को बूथ लेना है अब मैं यहां पर एड़ करूँ इसमें एक चमच घी का मैं यहां इसलिए इसलिए इसमाल कर रहें क्यूंकि आटे में चिकना हट रहे और अब देखें आटा लगकर त्यार हो चुका है अब हम इसे डखकर इस तरफ डख देते हैं पार्चमेट के लिए हम गैस पर पैन को रख लेते हैं और इसमें ओईल कर लेते हैं यहां मैंने दो छोटे चमच ओईल लिया है अब हम लोई लेंगे देखे मैंने यहां एक लोई ले लिए मैंने लोई को ज्यादा बड़ा नहीं रखा है उसी तरीके से मैंने यहां लोई ली है और हमें इसे रोटी के आकार में ही बेल लेंगे और इस लोई को हमें ज्यादा मौटा नहीं बेलना है पतला पतला ही बेलना है अट कि अवे हम जमाई बरावन की स्मेड्रिय है उसे हम भढ़ लेंगे चुपह यहां पर मसाला भढ़ लेंगे तो मसालें को फैला कर भढ़ नहीं कि अब दीख सकते हुँ मैं मसाला यहां पर फैला कर भढ़ रही हो एज phenomenal है नि मुजरेल चीज स्वाद है वह बहुत ही गजब का आता है हम झारे कोّ ऑफ से फोल्ड कर छोड़ ली आपको ऊसी तरीक से इसे फोल्ड Su इसी में सारी कचौड शेयर कर लो seven अब देख सकते हैं ऐसी हम सारी कचोरिएं तुह ult Так ऑप प्रेंट्स आप वीडियो को 30 देखना और आप 한번 जरूरबताना क्य आपको एह रेचिपि कैसी लगे आपको इसमें क्या अच्छा लाओ और क्या बुरा लगा आप मुझे जरूर बताना मैं आपके कमेंट्स का वेट करूंगी और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक जरूर कर देना और में चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलना अब आप देख सकते हैं दोस्तों ये कचोणिया मतकर त्यार हो चुकी है और अम मैं इनको सेख लेती हूं तो मैंने यहां पैन में और दो चोटे चम लिया है जिसे मैंने गरम कर दिया है पहले तो आप देख सकते हैं और हमें कचोड़िया स्लू फ्लेम पर ही सेखनी है क्योंकि स्लू फ्लेम पर सेखने से एक अंदर जो चीज बरागवा भी अच्छे से पिल लेगा और कचोड़िया भी गुल्डन ब्राण और पुरकुरी से एंगे अगर हम फ्लेम तेज कर देंगे तो कचोड़िया जल जाएंगे और नहीं चीज ठीक से पिल लीगा अब आप देख सकते हैं यह कचोड़िया गुल्डन राउन होती जा रही है हम इने ऐसे ही सेख लेंगे अब आप देखिए यह कचोड़िया सीख चुकी है और मैं इसे पैंसे बाहर निकाल लेती हूं तो आप देख सकते हैं यह कितनी प्रिस्पी लग रही है देखने में और यह गोल्डी ब्राउन हो चुकी है ऐसे ही में सारी कचोड़िया सीख लोगी तो आप देखिए मैं इस कचोड़ियों आपको थोड़ा सा खोड़ के दिखाती हैं इतनी इच्छी लग रहे हैं खाने में वह बहुत ही टेस्टी आप जरूरे कोई ट्राई करना इसे मुझे आप कमेंट करके बताना कि कैसी लगी आपको यह कचोड़ियां मैं आपके कमेंट कर वेट करूँगी तो थैंक यू